दोस्तों, हम जानेंगे कि अगर बाबर ना आता तो भारत कैसा होता। वैलेंटाइन डे प्रेम का प्रतीक माना जाता है। आज के दिन अर्थशास्त्री माल्यादास पैदा हुए थे। बॉलीवुड की स्टार मधुबाला भी आज ही के दिन बर्थडे का जन्म मनाती हैं। लेकिन आज ही के दिन एक और ऐतिहासिक व्यक्ति और शायद विवादास्पद भी का जन्म हुआ था। विवादास्पद इसलिए कि भारत में कुछ लोग उन्हें आक्रमणी कहते हैं और अयोध्या में babri masjid राम जन्मभूमि विवाद के लिए उन्हें जिम्मेदार ठहराया जाता है। लेकिन उनकी शख्सियत विभिन्न रंगों से भरी थी। वे कोई और नहीं, भारत में मुगल साम्राज्य संस्थापक बाबर थे। जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर 14 फरवरी चौदह सौ तिरासी को अंदिजान में पैदा हुए थे, जो फिलहाल उज्बेन के उज्बेकिस्तान का हिस्सा है। आक्रमणकारी हुआ या विजेता, लेकिन ऐसा लगता है कि बाबर के बारे में आमतौर से लोगों को ना तो अधिक जानकारी और ना ही दिलचस्पी है। मुगल सम्राट में akbar और ताजमहल बनवाने वाले शाहजहां के नाम सबसे ऊपर हैं। लेकिन जैसा कि ऐतिहासिककार हरबंस मुखिया कहते हैं, बाबर का व्यक्तित्व चढ़ाव और सैन्य प्रतिभा जैसी खूबियों से भरा हुआ था। मुखिया कहते हैं कि अगर बाबर भारत न आता तो भारतीय संस्कृति के इंद्रधनुष के रंग फीके रहते। उनके अनुसार भाषा भाषा, संगीत, चित्रकला, वास्तुकला, कपड़े और भोजन के मामलों में मुगल योगदान को नकारा नहीं जा सकता। बाबर के बारे में कुछ दिलचस्प बातों पर एक नज़र। हरबंस मुखिया कहते हैं कि यह आम गलतफहमी है कि अयोध्या के विवादास्पद babri masjid बाबर ने बनवाई थी। उनके मुताबिक babri masjid का जिक्र उसके जिंदा रहने तक या उसके मरने के कोई साल तक नहीं मिलता। दूसरा, बाबर ने 1526 में पानीपत की लड़ाई में जीत की थी। खुशी में पानीपत में ही एक मस्जिद बनवाई थी, जो आज भी वहीं खड़ी है। नंबर तीन, बाबर दुनिया के पहले शासक थे जिन्होंने अपनी आत्मकथा लिखी। बाबरनामा उनके जीवन की ना, नाकामियों और कामयाबियों से भरी पड़ी है। नंबर चार, हरबंस मुखिया के अनुसार बाबर की सोच थी कि वह कभी हार मत मानो। उन्हें समरकंद उज़्बेकिस्तान हासिल करने का जुनून सवार था। उन्होंने समरकंद पर तीन बार कब्जा किया, लेकिन तीनों बार उन्हें शहर से हाथ धोना पड़ा। अगर वे समरकंद का राजा बने रहते तो शायद काबुल और भारत पर राज करने की कभी नहीं सोचते। नंबर पाँच, भारत में भले बा, बाबर को वो सम्मान नहीं मिला जो उनके पोते akbar को मिला था, लेकिन उज़्बेकिस्तान में बाबर को वही दर्जा हासिल है जो भारत में akbar को।
नंबर छः, उनकी किताब के कई शब्द भारत में आम तौर से प्रचलित हैं। मैदान शब्द का भारत में पहली बार इस्तेमाल बाबरनामा में देखने को मिला। प्रोफेसर हरबंस मुखिया कहते हैं कि आज भी भारत में बोली जाने वाली भाषाओं में तुर्की और फारसी शब्दों का प्रयोग क्या आम है। उन्होंने 1930 और 40 में राज करने वाले एक मराठी हाकिम का उदाहरण देते हुए कहा कि उसने अपनी भाषा में उर्दू और फारसी शब्दों से पाक करने के लिए एक फरमान जारी किया। उनके एक सलाहकार ने कहा कि हुजूर फरमान समेत आपके फरमान में इस्तेमाल किए गए 40 प्रतिशत शब्द फारसी और उर्दू के हैं। प्रोफेसर मुखिया के अनुसार तुर्क भाषा में कविता लिखने वाली दो बड़ी हस्तियाँ गुजरी, उनमें से एक बाबर थे। बाबर की कठोरता की मिसालों मिलती हैं, लेकिन उनकी मृदुता के भी कई उदाहरण हैं। एक बार वे जंग की तैयारी में लगे थे कि किसी ने उन्हें खरबूज पेश किया। बाबर खुशी के मारे रो पड़े। सालों से उन्होंने खरबूजे की शक्ल नहीं देखी थी। बाबर बारह वर्ष की उम्र में राजा बने, लेकिन सैंतालीस साल की उम्र में मरते दम तक ये युद्ध में जुटे रहे। इसके बावजूद बाबर ने पारिवारिक जिम्मेदारियां निभाई। उनकी ज़िंदगी पर मां और नानी का गहरा असर था, जिन्हों जिन्हें वे बेइंतहा प्यार करते थे। वे अपनी बड़ी बहन के लिए एक आदर्श भाई थे। मुगल बादशाह हुमायूं बाबर के सबसे बड़े बेटे थे। उनके लिए बाबर एक समर्पित पिता थे। हुमायूं के एक बार बहुत बीमार पड़ गए। बाबर ने बीमार हुमायूं के जिस्म के तीन गर्दिश किए और खुदा से दुआ मांगी कि उनके बेटे को स्वस्थ कर दे और उसकी जगह पर उनकी जान ले ले। हुमायूं तो ठीक हो गए, लेकिन कुछ महीनों में बाबर बीमार और उनकी मौत हो गई। बीबीसी हिंदी के एंड्रॉयड ऐप।